दोस्तो नमस्कार मैं हूँ मनी पांडे और आप देख रहे हैं Western Banks दोस्तो अगर आप कम पैसे कमाते हैं आपका Credit Score यानि Civil Score कम है और आप एक सरकारी बैंक के साथ एक Credit Card बनवाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है दोस्तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपकी सरकारी बैंक के साथ एक Online Credit Card बनवा सकते हैं उससे पहले हम आपको इस Credit Card के बारे में थोड़ा सा Information देना चाहेंगे कि इस Credit Card के कौन-कौन से Features आपको मिलने वाले हैं दोस्तो सबसे अची बात ये Credit Card पूरी तरीके से Online Process इसका होने वाला है जैसे ही आप Credit Card के लिए Online Application करेंगे अगर आपका Civil Score सही होता है आपको हाँ तो हाँ आपका Credit Card का Number दे दिये जाएगा और कितना Limit है आपको बता दिये जाएगा आप तुरंत के तुरंत इस Credit Card का इस्तमाल भी कर पाएंगे किसी भी तरीके का Shopping या फिर Payment में इसके अलावा Credit Card बनवाने के बाद आपका Credit Card का जो Physical Copy है वो आपके Address पे भी भेग दिये जाएगा 7 या फिर 8 दिनों के अंदर दोस्तो इसके अलावा सबसे Important बात यह है कि यहाँ पर आपको किसी भी तरीके का Income Proof देने की जुरत नहीं है यानि आप क्या करते हैं, क्या कमाते हैं, इस तरीके का कोई भी डीटेल आपको Bank को Provide नहीं करना है इन सबी चीजों के बिना भी आपको यहाँ पर Credit Card Provide किया जाएगा इसके अलावा सबसे अच्छी बात इस Credit Card में मुझे यह लगी कि यहाँ पर आपको Lifetime Free Facility मिल जाती है यानि एक बार भी आपको Credit Card का किसी भी तरीके का Charges नहीं देना है जो Annual Charges होते हैं या फिर Credit Card बनवाने में जो Charges लगते हैं यहाँ पर आपको उस तरीके का कोई भी चार्ज नहीं देना है यानि यह Credit Card आपको Free of Cost मिल जाएगा इसके अलावा यहाँ पर आपको EMI की Facility मिल जाती है यानि अगर आप किसी भी तरीके का Payment या फिर किसी भी तरीके का खर्ट जो है इस Credit Card का इस्तमाल करके करते हैं तो आप उन पैसे को Installments में भर सकते हैं यानि महीने के महीने करके उन पैसों को आप EMI के थुरू भी भर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे आपको और भी offers मिल जाते हैं अगर आपको इस Credit Card के बारे में डेटेल जानना है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए हम इस Credit Card के Review के उपर एक अलग से वीडियो बना देंगे दोस्तों आप चलिए देख लेते हैं किस तरीके से आपको इस Credit Card के लिए Online आवेदन करना है और किस तरीके से बनवाना है उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियो आपसे ना चुट पाएं दोस्तों Bank of Adada के Credit Card को बनवाने के लिए आपको सबसे पहले हमारे वीडियो के Description Box में चले जाना है वहाँ पर आपको Credit Card Apply करने का एक लिंक मिल जाएगा उस लिंक पे क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है ये वेबसाइट Bank of Adada का Official वेबसाइट है और यहीं से आप Credit Card के लिए Online Apply कर पाएंगे सबसे पहले हम आपको एक बात बताना चाहते है Credit Card में आपको Video KYC की भी Facility मिल जाती है जैसे ही आपका Credit Card Approve हो जाएगा इस Credit Card में आप घर बैठे KYC भी कर पाएंगे यानि आपको कहीं भी जाने की जुरुत नहीं है दोस्तों अब आपको क्या करना है यहाँ पर इस वेबसाइट पे आना है वीडियो में दिये गए, Description Box में दिये गए लिंक पे क्लिक करके उसके बाद से यहाँ पर आपको सबसे पहले कुछ Personal Detail भरने होंगे जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले आपको Title सलेक्ट करना होगा Title में Mr. Mrs. आप सलेक्ट कीजेगा उसके बाद यहाँ पर First Name, यहाँ पर Middle Name और यहाँ पर आपको Last Name भर देना है अगर आपका Middle Name नहीं है तो आप उसे छोड़ भी सकते हैं फिर आपको यहाँ पर आपको अपना Personal Email Address भरना होगा यानि Email ID, फिर यहाँ पर आपको अपना Mobile Number और यहाँ पर Pin Code भरना होगा साथी यहाँ पर आपको Pen Card का Number भरना है यहाँ पर आपको अपना Date of Birth भर देना है कब आपका जनम हुआ है वो आप यहाँ पर भरेंगे वो Mobile Number आपके अधार कार्ड से लिंक होना चाहिए इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको दोनों ही Boxes पर यहाँ पर टिक करना है और उसके बाद नीचे की तरफ आपको Generate OTP का Option देखने को मिल जाएगा आपको Generate OTP पे क्लिक कर देना है दोस्तो Generate OTP पे क्लिक करते ही आपके अधार कार्ड से जो भी Mobile Number लिंक होगा उस Mobile Number पे एक OTP सेंड के जाएगा बैंक द्वारा उस OTP को आपको Inboxes में भर देना है उसके बाद नीचे आपको Verify OTP पे क्लिक कर देना है दोस्तो Verify OTP पे क्लिक करते ही आपका OTP verification complete हो जाएगा यानि आपका अधार verification भी हो जाएगा अब यहाँ पर आपको कुछ details और भी भरने होंगे सबसे पहले occupation detail भरना होगा यानि आप क्या करते हैं यहाँ पर आपको Selleried और Self Employed का option रेखने को मिल जाएगा अगर आप salary के द्वारा पैसे कमाते हैं तो आप salary select करेंगे अगर आप खुद का कोई business करते हैं खुद से पैसे को कमाते हैं तो आप Self Employed को select कर लेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको gross annual income भरना होगा आप साल में कितने पैसे कमा लेते हैं आपको बरना होगा यहाँ पर नेचे आपको scroller भी मिल जाता है आप उसको जो है उपर नीचे scroll करके आप amount को भी select कर सकते हैं या फिर यहाँ पर भर भी सकते हैं उसके बाद यहाँ पर नेचे आना है आपको यहाँ पर बहुत सरे credit cards का option भी देखने को मिल जाएगा bank or bada में इसके अलावा और भी credit cards है जो कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं अगर आप इन में से भी कोई credit card लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर select कर सकते हैं आपको यहाँ पर मैं यहीं prefer करूँगा कि इन में से कोई credit card select नहीं करना है अगर आपका civil score सही नहीं है तो यहाँ पर आपको इसी credit card को select करना होगा जहाँ पर लिखा हुआ है I would like to go for a regular card इसी को आपको यहाँ पर select करना होगा फिर आपको नीचे आना है दोस्तो अब यहाँ पर नीचे आपको बताना है कि आप bank or bada के customer है या फिर नहीं है या फिर आप bank or bada से जुड़े हुए है या फिर नहीं यहाँ पर आपको yes और no के option देखने को मिल जाते हैं अगर आप bank or bada के customer है आपका खाता bank or bada में है तो आप yes पर ही रहने दीजेगा उसके बाद यहाँ पर आपको select वाले बटन पर क्लिक करके आपको customer या फिर staff में से कोई भी एक option select करना होगा अगर आप खाता धारक है तो आप customer select कीजेगा अगर आप bank or bada में job करते हैं तो आप staff select कीजेगा फिलाल हमारा जो bank account है वो bank or bada में नहीं है तो यहाँ पर हम no वाले option पर click करेंगे no option पर click करते हैं हमसे एक और यहाँ पर सवाल बगल में पुछा जाता है कि यहाँ पर हमारा जो credit card है वो किसी और bank के साथ है या फिर नहीं ज़िए आपके पास इसके अलाबा कोई और credit card है तो आप yes पर click करेंगे वरना आप no पर click करेंगे हमारे पास फिलाल कोई भी credit card नहीं है तो हम no पर करेंगे यहाँ पर yes पर यदि आप click करते हैं तो यहाँ पर आपको bank select करना होगा कौन से bank में credit card आपका है और आपका credit card का क्या limit है वो आपको यहाँ पर बताना होगा फिलाल हम no select करते हैं उसके बाद नीचे की तरफ हमें यहाँ पर continue वाले बटन पर क्लिक कर देना है दोस्तो जैसे ही आप submit बटन पर क्लिक कीजेगा अगर आप इस credit card के लिए eligible होईएगा तो आपको आगे का process देखने को मिल जाएगा हम फिलाल इस credit card के लिए eligible नहीं है जिसकरन से हमें हमारे सामने आगे का process खुल करके नहीं हाया है हम directly back हो चुके हैं यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हमें क्या लिखा हुआ है लिखा हुआ है कि हम इस credit card के लिए eligible नहीं है हमारा फिलाल जो civil score है वो इस credit card के लायक नहीं है दोस्तो अगर आप होंगे eligible इस credit card के लिए तो यहाँ पर आपके सामने आगे का process खुल करके आ जाएगा मैं आपको बता देता हूँ कि आगे का process कितना simple है क्या कुछ करना है आगे आपको यहाँ पर आपको बिल्कुल भी form को cut नहीं करना है आप form को cut कर दीजेगा तो फिर से आपको पूरा form fill करना होगा यहाँ पर आपको basically करना क्या है या फिर आपका 20 point civil score भी down हो सकता है तो आपको form को बिल्कुल भी cut नहीं करना है आगे के process में आपको क्या करना है आपका जो credit card है वो आपको देखने को मिल जाएगा उसके बाद आपका credit card का limit भी आपको देखने को मिल जाएगा आप दोनों ह आपसे आपका additional occupation detail यानि क्या आप करते हैं आपके काम के बारे में थोड़ा सा extra जनकारी आपसे मांगा जाएगा बहुत ज़्यादा hard process नहीं है सबसे पहले आपसे आपका personal detail मांगा जाएगा फिर उसके बाद आपसे आपका education detail personal detail में माता पीता का नाम education detail में आप कहां तक प भरने होंगे उसके बाद आपको bank का statement upload करना होगा इसमें घबडाने वाली कोई भी बात नहीं है आप किसी भी तरीके का statement चाहें कम transaction हो या फिर ज्यादा हो आप statement को upload कर दिजिए का पिछले 6 महिने का और उसके बाद आपको video को ऐसी करना होगा आप चाहें तो video को ऐसी को ब भर पे भेदिया जाएगा बहुत simple process है आगे का process मातर दो से तीन चार मिनट का है आपके लिए तो आपको process कर ही लेना है यहाँ पर बीच में form को cut नहीं करना है वरना जो है आपका 20.CB the score down हो सकता है उमीद करता हो कि video में दी गए जानकारी आपको अच्छी लगी होगी हम आपको process नहीं करके दिखा रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत आपसे माफी मांगते हैं चुकि हम इसके लिए eligible नहीं हो पाए है तो प्लीज हमें माफ कर दीजेगा वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को like, share इस पर comment कीजेगा और हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लिजेगा क्या है